कि अच्छों हम लोग अच्छों कंप्लीट किये और कल की क्लास में ने बताया था कि आज हम लोग पढ़ा जाएगा कोई ने कोई चेप्टर तो हम लोग कल चर्चा कर रहे थे एक क्वेशन पे जो दीपों से था तो मैंने बताया था कि बच्चों देखो यह हमारे syllabus में भी है और previous year में question भी यहां से आ रखे हैं, तो यहां से question आगे भी बनेंगे, इस वज़े से इस chapter को हम लोग को cover करना होगा, ठीक है, तो इस वज़े से उसी chapter को मैं, यानि कि जो दीप है ना, दीप भारत में, उससे question जो पूछे आते हैं, मैं उस chapter की आज चर्चा करूँगा, ठीक, तो देख हम लोग बच्चों दीपों का तर थे, तो देखो, सबसे पहले बच्चों यहां, हम लोग यहां थोड़ा सा आज लिखना पढ़ेगा, परिशान नहीं होना है, चिक्खा बच्चों, भारत के प्रमुख द्वीत, चिक्खा ना, भारत के प्रमुख द्वीत, यह क्या हो गय यह हमारे बच्चों chapter का हो गया नाम मुद्धनीज रमुक। अध्य के तुरु थिक। यह हमारे Hugo नाम fik भारत के प्रमुक। अब हम लोग बच्चों दीपों में जा रहें समझने चीजों को ठ्लीक हैं तुर देखो यह हमky यहां से बच्चों थोड़ा था डाइग्राम बना दे और यह कुछ इस तरह मैंने यहां बना दिया ओ यहां पर यहां पर दिखाए तो यहां पर ही एकधी छोटा सा जिसका नाम क्या है जिसका नाम है पंबन्ग ठाट एप क। है यहां हो गया साइनने ठीक आगे देखे तो इसके पार सी बच्चों यहां हम देखेंगे स्री, थोड़ा से इसको और उपर कर दें, तब ज्यादा सा टीक होगा, ठीक, यहां कर देते हैं, तो यहां पर बना देंगे स्री हरी कोटा, ठीक, स्री हरी कोटा, स्री हरी कोटा को अंदर लिखेंगे, चुकि यहां पर अंडमानी को बार के बारे में तथ लिखन है टेक है यहां गया श्री हरीकोट अ कि अच्छा बच्छो मैं बनाया बनाया हुआ मैंने जो है सीव कर रखा है ठीक ना रोकर मैंने बनाया हुआ सेव कर रखा है तो यहां पिर तुम लोग मैं time बचाऊंगा ठीक ना time बचाऊंगा वैसे भी मुझे मालूम है कि तुन लोग बनाती हुए देखो गे तो forward कर दोगे ठीक है भागा दोगे यह मुझे पता है कें साइध रखा था ठीक है यहां है मैंने इसको बना हुआ रखा है ठीक है बना हुआ मैंने रखाती कि बस यहां पर locate करना है locate करना है क्या हमको यहां पर बना देना एक इसका नाम क्या होगा पंबधि ठीक है पंबंद्रीड शारुक खान की मूवी थी चन्नई एक्स्प्रेस उसमें उसमें इसकी चर्चा ठीक है इसकी चर्चा है ठीक ना है ठीक है तो यह हो क्या पंबंद्रीड एक यह स्रिलंका पंबंद्री खीक यह यह स्रिलंका और वक्चों यहीं मैंLEY बता रख्यां यह अई हुए है ठीक ना यह reward लिए डिपम देखते हैं तो यह क्या है एडम ब्रीज है या हम कहते है आदम ब्रीज या बोलते हैं राम सेतु ठीक ना राम सेतु और हम यहाँ देखे यहाँ तो यहाँ पर बच्चों हमको एक मिल जागा दीप और इसका नाम क्या होता है स्री हरी कोटा ठी हरी कोटा दीप ठीक और फिर हमको यहाँ पर मिल जाता है वीलर दीप उड़ी सावी वीलर दीप इसको हम अब्दुल कलाम दीप भी बोलते हैं ठीक ना इसको हम अब्दुल कलाम दीप धी कहते हैं ठीक तो यह इतनी दीपो के नाम हमको बच्चो जानने थे यहां हम लोगों ने जाना ठीक लक्ष दीप अंडमान नीकोबार यही दोनों सबसे इंपोर्टेंट है ठीक है यही दोनों सबसे इंपोर्टेंट है तो यहां पर बच्चो देखो हम लोग अकसर बोलने में क्या क प्राइब को ले करता है किसको लेकर कुछिन करेगा पहला अंडवाननी को बार और दूसरा लख्ष कि इन दीपों का निर्माड किस प्रक्रिया के द्वारा हुआ है को अब फ्रक्रिया हमें पता होनी चाहिए तो ये प्रक्रिया बहुत जटिल नहीं है ठीक ना तो इस वज़र से जो है हम लोग इसको कर सकते हैं ठीक तो अब देखो बच्चों जैसे यहां एक छोटे से मैप की द्वारा मैं समझाने का अगर प्रियास करूं तुम लोग को तो यह हमारा हो गया ठीक है भारत देश भारत देश और यहां पर अंडमान और यहां हो गया निकोबार ठीक और इधर क्या है हिमाले परवतमाला और यहां से आया हुआ है इसी हिमाले परवतमाला का विश्तार है अराकन योमा ठीक ना अराकन योमा जो की माया मार में है तो बच्चों याद रख दो क्रियाओं से तो वो दो क्रिया क्या है पहली क्रिया तो ये है कि हिमाले परवतमाला का ही क्या है ये उभरा हुआ भाग है ठीक ना हिमाले परवतमाला का ही क्या है ये उभरा हुआ भाग प्लेटों का संचलन हुआ अभिसरन हुआ ठीक ना प्लेटों का अभिसरन हुआ औ और Eurasian Plate का दबाओ पड़ा, तो क्या हुआ, यहाँ परवतमाला की उत्पत्य हुई, दबाओ किस साइड में ज़्यादा था, इसलिए हिमाले परवतमाला की ज़्यादा उचाई हमको कहा देखने को मिलती है, हिमाले परवतमाला की ज़्यादा उचाई हमको इस एरिये में दे मुचा परंतु हिमाले प्रवतमाला पूरब में चौड़ा है कि पस्चिव में चौड़ा है तो हमारा एंसर क्या होगा चौड़ा कहां है तो पस्चिव में और कम चौड़ा ही कहां है पतला कहां है तो पूरब में ठीक तो अब जो दबाओ पड़ा तो इस दबाओ के फल सु क्या हुआ ये उठ गये ठीक और उपर दिखने लगे तो हो गया दीप तो हम लोग दीप की परिभासा ही यही जानते हैं क्या की दीप क्या है अस्थल खंड का वह भाग जो चारो तरफ से क्या हो समुद्र से घीरा हो ठीक ना अस्थल खंड का वह भाग जो चारो तरफ से क्या बोलते हैं तो से हम बच्चों बोलते हैं बात के लिए तो अब चारों तरफ से क्या है समुझ्द से घिर गया तो यहीं तो है ठीक दूसरा प्रक्रिया क्या हो यानि कि पहली प्रक्रिया क्या हो ही फर्स्ट प्रोसेस क्या हुआ कि इनका निर्मार किसे हुआ है हमाले पर से शूपता जाएगा परन्तु अंदर से रिलिज तो होता रहा है दो अब जमते पर ुपर उठ बस समझ रहा बच्चों ऊपर उट क्या तो दो क्रियां उसका निर्मार्ण हुए और दुसरा हिमालय शुर्तम विस्तार बात क्लियर लक्षदीप पर अभियम आते हैं पहले यहां कि पॉइंट्स को मैं खतम कर दूँ ठीक देखो अब यहां बच्चो एक्जामरार हमसे कुछ क्वेश्टन पूछेगा हम उन क्वेश्टन को जड़ा देखें तो आप देखो यहां बच्चो यह हो गया यह हो गया अंडमान और यहां हो गया अंडमान नीको बार अच्चा यह क्या है तो सर यह है 10 degree channel 10 degree channel तो सर 10 degree channel का मतलब क्या है बई channel का मतलब यही है यही है कि यह हमारी पृत्वी 0 डिग्री विश्वत रेखा और यहां 28 डिग्री 20 से काट रहा है क्या तेक है करकर रेखा तो अब 0 से 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 करते हम लोग आते हैं न तो यहां क्या देखते हैं 8 डिग्री चैनल तो 8 डिग्री अक्छांस 8 डिग्री अक्छांस में क्या है कन्या कुमारी यानि केप केमुरे तो अब हम इस से अगर उपर बढ़ें तो थोड़ा सा और उपर आएंगे तो 9, 10, तो 10 तो यहां पे 10 आ गया तो यही क्या है 10 डिग्री चैनल अब चैनल क्यों बोला है तो मैंने बच्चों यह बात बता रखी है तुम लोगों को कि यह पूरा समुंदर का पार्ट है बेयाफ बंगाल है यानि बंगाल की खाड़ी यानि समुंदर तो अब यह समुंदर है क्या अब देखो इस पतले गलियारे से यह समुंदर क्या है बच्चों बहरा है इस पतले गलियारे से यह समुंदर बहरा है तो जब पतले सक्रे गलियारे से समुंदर बहेगा तो उसको हम क्या बोलते हैं चैनल अब उस चैनल को हम या तो कोई नाम दे दे जैसे Britain में English Channel तो उस तरह से क्या है हम नाम दे दे तो अब हमने क्या नाम दिया हमने डिगरीक हिसाब से बस इसका नाम करण कर दिया तो क्या बोला 10 डिगरी चैनल ठीक है अभी यहाँ भी चर्चा है कि 8 डिगरी चैनल 9 डिगरी चैनल का अभी देखा जाएका तो 10 डिगरी चैनल अब एक्जामनर क्या पूछने जा रहा है यह बच्चों यहां पे यहां पे 500 से ज्यादा ठीक ना 570 तरकी संथी ठीक है यहां पे दूइफ है ठीक दूइफ है तो अब मतलब क्या तो इसको इसको यहां ऐसे देख ले ठीक है तो उत्री उत्री अंडमान तो यह उत्री अंडमान हो ठीक अब इसके बाद से हम सेकंड वाले पर आजएं सेकंड वाले पर तो सेकंड वाला क्या है बच्चों इन वाला है मध्य अंडमान ठीक है मध्य अंडमान प्रुप जो तो यह हो गया अंडमान ये हो गया डक्षडी अंडमान और ये हो गया लगू अंडमान ठीक है और ये हो गया निको बार तो निको बार में कौन सा तो कार निको बार कार निको बार ठीक है और ये लगो निको बार और ये ग्रेट ग्रेट निको बार ठीक है ग्रेट निको बार ठीक है ग्रेट निको बार तो ये बचो देखो नाम करण हुए ठीक है नाम करण हुए अभी इसके नीचे बचो सुमात्रा दीप है ठीक है इसको देखो मैं यहां दिखाता हूं ठीक ना इसको देखो यहां दिखाता ठीक है क्लियर तो अब समझना यहां बचों क्या है 95 डिगरी चैनल ठीक है Object channel अब देखो हम लोगोंने कारनी को बार भी इस पढ़ने अभी इस पचण से ऑए अब देखो यह 10 इस डिगरी चैनल अब देखो यहां क्या है बच्चों कार नीको बार लगू नीको बार ग्रेट नीको बार अब थोड़ा सा कि ये जो कार निकोबार है और जो लभू निकोबार है तो चुकि उत्तर से सुरू हो रहा है तो यहां लभू वाले को बच्चे क्या समझ लेते हैं दक्षड दिमाग से वो न उतरता है सब के दिमाग से उतरता है रिविजन नहीं होगा दिमाग से उतरेगा GS की यहीं बड़ी बुराई है कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं है कि जो GS में यह कह दे कि सारा content वगएरा हमसे दो साल पांच साल बाद भी पूछो तो हम बिना गलती की यह बता देंगे मैं खुद बता दूंगा ऐसा कुछ नहीं है बात समझ महा रही है और किसी भी किसी भी बच बचे टीचर के knowledge का measurement डेटा से नहीं होता है यह बात बच्चों याद रखना concept कितना अच्छा उसका है ठीक ना तो knowledge का measurement वहां से होता है अब डेटा रटना क्या डेटा रटना क्या लेके बैठे हुए किताब खुब याद किये जा रहे है छोड़ दो ना फिर 6 महीने 6 महीन चार महीने तीन महीने दो महीने छोड़ दो देखता हूं डेटा कितना याद हो जाता है समझ रहो तो यह कब तक याद रहेगा यह तब तक याद रहेगा जब तक revision होगा revision नहीं होगा भूलेगा तो इसलिए बार-बार कहते हैं कि GS है तुम लोग से data पूछा जाएगा का उनसे भी पूछा जाता है तो revision करते रहो revision करना चोड़ों यहां तो class छोड़के भागे रहते हैं तो notes पढ़ते होंगे कि नहीं अपना ठीक है बनाए भी होगे कि नहीं तमाम बाते हैं तो अभी इसको यह बात clear हुआ ना यह बात clear हुआ ठीक है तो यह इतनी बात अच्छा अब यहां देखो बच्चों यहां यहां लिखा है मैंने saddle peak ठीक है और यहां मैंने लिखा बैरन बैरन दीप कुछ बच्चे अभी इसको समझ गया होंगे बैरन दीप यह क्या है ठीक है बैरन दीप और यहां लिख देए पोर्ट ब्लेयर यहां लिखना होगा दक्षडी अंडमान में है ठीक न तो यहां लिख देंगे पोर्ट ब्लेयर और यहीं पर है इसी पोर्ट ब्लेयर में है बच्चों अब शेलूलर जेल ठीक ना सेलूलर जेल अब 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 यहां हमसे पूछने लगा अब यहां एक्जामनर हमसे कोश्चन यह पूछने लगा कि सैडल पीक नामक परवत मौला एक्जामनर का ब्वाय, हम इतने से भी नहीं रुपने वाले हैं तो पूछोगे सर अब क्या करने वाले हो अब और hon कहेगा कि सैडल पीक अंडमान में कहां इस्थित है, option A, लगू अंडमान में, B, मध्य अंडमान में, C, दक्षडी अंडमान में, या D, उत्री अंडमान में, तो बात समझ में आ गई होगी, तो हमसे question क्या पूछेगा, ठिक, तो answer अब हमको क्या देना है, तो हमारा answer हो गया, उत्री अंडमान, त अंडमान में कहां, तो मध्य अंडमान, बैरंदीप, समझ रहो, तो यह बच्चों ऐसे हमसे question पूछे जाएंगे, ठिक है, ऐसे question पूछे जाएंगे, तो यहां हमारा port blayer, अब port blayer क्या है, port blayer, इसको यह capital है, राजधानी, ठिक, ना, यहां ऐसे इसको दूसरे pen से indicate कर देत हूँ, ठिक है, ताकि यह, यह क्या है, तो यह है, बच्चों, अंडमान, निको बार की, अंडमान, निको बार की, राजधानी, राजधानी, अच्छा, एक बात और, जो बच्चे, जो बच्चे, देखके, देखके, अगर नोट्स बना रहे हैं, ठिक, तो देखो, नोट्स बनाते चलो इससे क्या होगा जैसे मालों मैंने इतना कंप्लीट कर दिया है तो इतना अब बना लो अब इसके बास से फिर जो है न अब यह आगे कि थोड़ी सी और बातों को मैं बताऊंगा समझ रहो जिसको इसकी शॉट निकालना है वह इसकी शॉट भी निकाल सकता है मैं ह या तो संख्यास दे दो या तो नामकरण कर दो इसका नामकरण किया गया है क्या किया गया है तो इसको कहते हैं इसको कहते हैं ग्रेट चैनल कल बच्चों कल कोश्चन में देखो यही था कल अबजेक्टिव में यही कोश्चन था ठीक ना तो ग्रेट निकोबार ठीक और है अच्छा किस देश का दीप है तो सर्य इंडोनेशिया का दीप है इंडोनेशिया का दीप है ठीक इंडोनेशिया का दीप है तो बात समझ में आ रही है तो अब पूछ लिया जाएं कि सुमात्रा दीप को सुमात्रा दीप को ठीक है अंडमान निकोबार से कौन अलग करता ह किसा है outta है या फिर घ्रेट नीको बार और समात्रा दीव के बीच कौन सा चैनल इस्थित है नहीं सुमात्रा दीव किस देश का दीव है किस देश के अधीकार में इस्थित है तो इंडोनेशिया है मसाला दीब बोलते हैं हमें लोग इसको ठीक ना इंडोनेसिया तो यह बच्चो इतने तत्थे तुम लोगों को पता होने चाहिए ठीक तो यह इतनी बात क्लियर ठीक अब इतनी बात क्लियर तो हम लोग आते हैं अब यहां पहले स्क्रीन सॉट इसका ले लो छोड़ो पूरा दर्षा रखा है ठीक ना तो 9 डिज्डी चैनल ठीक ना नुँँडी चैनल ठीक 9 डिज्डी चैनल तह अब देखो और यह क्या यह बच्छो 8 डिज्डी चैनल ठीक न तो इसको अगर ऐसे यहां शला की मिला दें तो देखो आठüyorsun रार डिज्डी चैनल हो कुश्चन पुछेगा कुश्चन पुछेगा मीनिकाय और माल दीव के बीच कौन सा चैनल इस्तित है तो मीनिकाय और माल दीव के बीच कौन सा चैनल इस्तित है तो आठ डिग्री चैनल ठीक तो अगला कुश्चन जरा ध्यान से सुनो पूरा यह क्या है यह लक्षदीव है औ और माल दीव को कौन सा चैनल अलग करता है तो आठ डिग्री चैनल क्या करेगा पूरे लक्ष दीव को माल दीव से क्या करेगा अलग कर देगा बात यहां तक की क्लियर ठीक अब आगे हम देखें अब आगे देखें तो अब देखो यहां बच्चों हमने लिखा है अमीनी दी कि अंडमान नोकोबार दीप समु क्यों वोलते रहे हैं समु इसलिए बोला जाता है क्योंकि सिंगल सिंगल आईलेंड्न अगर होगा चेक थिक tyre दिए जैसे ग्रिंड्लेंड दीप समु नहीं बोलेंगे यह क्यों विलर दीप समझ रहो ना विलर दीप ठीक और स्री हरिकोटा सिंगल मगर इनको हम दीप समूँ बोले क्यों क्यों कि कई दीप है इसमें यहां क्या साढ़े 500 से ज्यादा ठीक एकुरेट डेटा की बात करें तो लगभग 572 यह सही डेटा माना जाता है 572 बच्चों दीप हैं अंडवान निकोबार में और यहां क्या यहां 36 तो इसलिए क्या है लक्षदीप समूँ तो इस लक्षदीप समूँ में कुछ दीप ऐसे हैं जो हमारे लिए इंपोर्टेंट है तो उन लक्षदीप समूँ में कौन दीप इंपोर्टेंट है तो सर इंपोर्टेंट है अमिन लक्षदीप की राजधानी कवारती ठीक और लक्षदीप में ही एयरपोर्ट है एयरपोर्ट क्या नाम है आगाती एयरपोर्ट अगाती एयरपोर्ट बात समझ मैं बच्चों अगाती एयरपोर्ट और यह हो गया मिनी काई ठीक ना मैनी काई ठीक तो यह बच्चों यह हमको इतने बात जानने थे ठीक अब concept में पूछेगा इनका निर्माण कैसे हुआ है ठीक ना इनका निर्माण कैसे हुआ है इसको देख लो इनका निर्माण कैसे हुआ है तो बच्चों जैसे देखो ये सुना वगा तुम लोग ने प्रवाल प्रवाल भित्तियां प्रवाल भित्ति या हम कहले मूंगा जीव मूंगा जीव ठीक ना इन्हीं को हम वोलते हैं कोरल ठीक ना कोरल रीफ प्रवाल भित्ति तो आप देखो ये मूंगा जीव होते हैं ठी दिल की आकृती के ऐसे ये मुंगा जीव होते हैं समझ रहो मैं बना नहीं पा रहा हूं इसको इस तरह से ये हो गया दिल की आकृती के ये ऐसे ठीक है इस तरह से ये कई कलर के कई कलर के ऐसे ये क्या होते हैं ये होते हैं बच्चो मुंगा जीव मुंगा जीव का जो ऊपरी उपर का जो कवर है, उपर का जो पार्ट है, जिसको हम कहते हैं उपर का खोल, ठीक ना, उपर का खोल, तो ये, ये खोल बच्चो किस से बना है, कैल्सियम कार्बोनेट से, जैसे देखा होगा तुम लोग ने कच्छुआ को, तो कच्छुआ का जो उपरी पीठ है, ठीक ना, वो कठोर होता है, वो किस से बना होता है, वो बना होता है विच्चों, कैलसियम कार्बोनेट से, अंडे का छिलका किस से बना हुआ है, कैलसियम कार्बोनेट से, तो मुंगा जीवों का भी ऐसी ही इस्थति है, और जैसे कचुवा मुह बाहर निकलता है, वैसे ये भी मुह बा गहराई क्या हो कम हो तो जहां पे समुझ के गहराई कम होगी तो वहां क्या होगा वहां पे मुंगा जीव भारी मात्राम पाए जाते हैं लाखो लाखो की संख्याम पाए जाते हैं तो यह क्या है यह एक मुंगा जीव एक मुंगा जीव अगर आके यहां ऐसे ऐसे माल लो दस ही क Sonra ok На कर म 청ड़ी Abda Yo कि बड़ी मचली चोटी मचली का सिकार करती है तो यह इसमें बच्चों दरा रहे हैं तो चोटी मचली बड़ी मचली से बचने के लिए वो क्या करती है ож वो आके इसमें छिप जाती है. अब बड़ी मचली जो है, इसमें आने ही पाएगा और ये यहाँ देखके लगा आ तुम लोगा कोछ छोटा सा है ना, बहुत बढ़ा है ये दीव, ठीक, बहुत बड़ा है ठीक, तो अब क्या है, अब इसमें बड़ी मचली आएगी, तो अब ये अंदर इसके दरार में चला गया ना तो अब दरार में चला गया तो अब क्या है अब बड़ी मचली इनको पा नहीं पाएगी इनको मार नहीं पाएगी तो क्या किया मुंगा जीवों ने इनकी क्या किया बड़ी मचलियों से रक्षा किया मगर कर भला हूवूरा क्या होग कि जब ये मुंगा जीव अपने खोल से बाहर जब अपना सर निकालते हैं तो ये क्या करते हैं ये उनका सर जो है नोच लेते हैं नोच के खा जाते हैं सब समझ रहो तो इससे क्या मुंगा जीव आवास तो इनको प्रदान किया रक्षा भी दिया प्लस इनको भोजन भी प्र पूंद्र के ऊपर ठीक है इस फस्ट रूप से बच्चों दिछाय देने लगते हैं तो इस तरह से निर्माड होता है किसका यरो अ होता है लक्ष्जश द्रीक का बस अमझ ने बच्चों जिसमें 36 जिसमें कुल कितने द्रीष्ज़ इसका स्क्रिन सॉट लेना हो लेलो पहले अगा अगा चलो अब यहां देखो भारत के प्रमुख दीप परिभासा अस्थल खंड का भाग जो चारो तरफ से समुन से घिरा हो उसे हम क्या कहते हैं तो उसे हम बच्चों दीप कहते हैं रोप नधहीए किस पर्स्ट रूप से दिख रहा है उसे हम क्या बोलते हैं तो सिंगते हैं है इस पाईब क्याते हैं भारत के । estou को मुख्यदब भागों बाट कर समझा जा सकता है और अफ्यागर में स्थित दीप तथा बंगाल की खाड़ी में स्थित दीप अंडमान निकोबार दीप समू ये किस में बंगाल की खाड़ी में तो अंडमान निकोबार दीप समू बंगाल की खाड़ी में इस्थित हैं 572 छोटे बड़े दीपों से मिलकर बने ठीक अब देखो इनका निर्म माड़ हुगा है बात यहां तक की हुई ठीक सैडल पीक अंडमान निकोबार का सबसे उचा परवत ठीक ना अंडमान निकोबार का सबसे उचा परवत अच्छा यहां देखो यहां बच्चों मैंने लिखा है ना सैडल पी ठीक है यह क्या है अंडमान निकोबार का सबसे खेर PPT में है ठीक है PPT में है सबसे उचा परवत माला किसका पूरे इस अंडमान निकोबार का ठीक परन्तु परन्तु अभी परन्तु अभी चलो यहां PPT में ही दिखाते हैं ठीक है MPT माउंट धूलियर मांट धूलियर अंडमान निकोबार का दूसरा सबसे बढ़ा सबसे उचा पर्वत है किसर eva क् या क्या हो रहा हैאל समझ में आराए बात आएगा समझमें विल्कुल आएगा ठीक है तो यहां बच्चों इसमें लिख दें तो Mount Thuliar, Mount Thuliar, तो अब देखो, Mount Thuliar, अब ये क्या है, ये भी है परवतमाला, परंतु, ये जो निकोबार है न, इस निकोबार का सबसे उचा परवतमाला है, पूरे अंडमान निकोबार का यह सबसे उचा परवत माला नहीं है, तो पूरे अंडमान निकोबार का सबसे उचा परवत माला नहीं है, तो यह क्या है, यह दूसरे नंबर का, पूरे अंडमान निकोबार का, यह सेकंड नंबर का सबसे उचा परवत माला है, बात समझ में आ ठीक है पढ़ना ठीकना अब यहां लोग क्या देखने जा रहे हैं हम यहां बचों देखने जा रहे हैं ठीक है Czech लख्षदीप के बारे में तो hai लख्षदीप में अरफषागर में में प्रवालभित्यों यह कितनी है 36 जिसमें 10 पर ही जनसंख्या का निवास है यह चेत्र किरसी के लिए अनुप्यूक्त होंगा ठीक है बनस्पतियों का अभाव पाये जाएगा क्यों पाये जाएगा वह यह यह कैल्सियम कार्बोनेट का यह दीफ बना हुआ है अब कैल्सियम कार्बोनेट का बच्चो दीफ है तो आप खुछ सोचो दिमार बागने जब साना उसके एगरिकल्चर हो पाएगा बहुत मुस्किल है अब उलोल के अगर कहीं से मिट्टी वेगरा आये हैं ठीक ना और जो ह ओक्तना आप खुछ की मिट्टी मेरे स्थित्ष है है तो यह लिखा है वहां पर वहां पर वानस्पतियों का आभव पाई जाता है ठीक का शर्दीप के और इंद्धल के उत्तर में इस्थित है यहां लिखा है लोर्टि चैनल के उत्तर हैं लकाथी में है कावारती ठीक और अगाति ऐरपोड़ बी तो यह किस के उपर है न की चैनल के ऊपर मीनी काहा है तो आट डिगीक चैनल का उपर जो देख ले हम तो देख ले तो नौ डिग्री चैनल मीनिकाय को लक्ष दीप तथा लक्ष दीप के दीप समू लक्का दीप से अलग करता है यह बात मैंने यहां बच्चों समझाया हुआ है पहले ही तो अब यह क्या करेगा 9 degree channel लपकादीब को क्या करेगा मीनिकाय से अलग कर देगा 8 degree channel क्या करेगा मीनिकाय को मालदीब से अलग कर देगा 8 degree channel और क्या करेगा लक्षदीब को मालदीब से अलग कर देगा अच्छा और क्या करेगा भारत को मालदीब से अलग कर देगा भाई लक्षदीब भारत का पार और है यह हो गया लक्का दीब में ही अगाती एयरपोर्ट तथा लक्षदीब की राधनी कावरती इस्तित ए टिक है आठ डिगरी चनल मीनी काय मैंने बोला न सुरू में इसको एंद्रोध भी कहते हैं बात के लिए बताया ही मैंने लक्ष दीव के सभी दीव समूह में मिनी काय दीव पूरे लच्छ दीव का सबसे बड़ा दीव है यह इंपोर्टेंट बात हो गई ठीक है बचो तो हम लोग को यह चेप्टर बचो एक है एक करना था हम लोग ने इसको कवर किया अब हम लोग देखते हैं यहां पे स्री हरीकोटा दीःःःःःःः चेक इप है का एक मात्र उपग्राप पुरे जा जाता है जो शीय हरी कोटा जीम को बंगाल की खाड़ी से अलग करती है जेश्ट चो है उपड़ dank में अब्दुलकलाम या वीलर दीप या उडिसा में मंगाल की खाड़ी में इस्थित है किसी वर्तामान समय में अब्दुलकलाम दीप के नाम से जाना जाता है ठीक है इसका प्रियोग भारत अपने प्रिच्पास्त कारक्रम परिछड केंद की रूप में करता है ठीक है चलो पंबन दीप या आदम ब्रिच अथवा राम सितु का ही क्या है भाग है ठीक ना भाग है तथा भारतेयों स्रिलंका की बीच इस्थित है ठीक पंबन दीप पर ही रामेश्वरम इस्थित है ये परेटा कस्थल इंपोर्टेंट पॉइंट है बच्चों परेटा कस्थल राम नांगाल की खाड़ी में ठीक है तो हम लोग का बच्चों complete होता है ठीक ना complete होता है दीप तो आज का class बच्चों हम लोग का इतना ही ठीक है और फिर हम लोग mcq's या और मैं chapter check करूंगा ठीक है कुछ और भी तुम लोग को बताना नहीं को overall geography खतम हो चुकी है और जैसे बचो खनीज ठीक है क्रॉप्स अनाज बगएर है ना जैसे गन्ना चावल आलू ठीक ना चाय पत्ती यह कौन सा राज इसमें आगे है कौन सा देश इसमें आगे है समझ रहो तो यह पॉइंट जिसको हम कहते हैं क्या आर्थिक भूगोल ठीक ना इकनोमिक मैटल सब्सक्राइब ठीक सोना कहां सबसे यहादा चांदी सबसे यहादा कहां समझ रहो तो इस टाइप की चीजे आर्थिक भूगोल में आती है तो अब बच्चों अब देखो उसका एक मैथड तो बड़ा खतरनाक है उसका मैथड एक बड़ा खतरनाक है कि कौन सा तुम लोगों ने कौंटिनेंट एकना कौंटिनेंट में इंटरेस्ट कम दिखाया समझ रहो तो इंटरेस्ट कम दिखानी की वज़ासे यहाँ पर मैं तुम लोग को PDF में क्या करूंगा वह एकनामिकल जागर्फी का पूरा पेज प्रोवाइड करा दूंगा टेकना बताना सुरू करूं कि लोहा यहां पे क्यों होगा ठीक ना फला जगा पे सिल्ड है सिल्ड के ठीक है एकदम बीच में ठीक है लोहा पाए जाएगा ठीक है कॉर्णर पे ठीक है कम लोहे की मात्रा होगी बगेरा बगेरा ठीक यह सारी बात अभी अगर मैं कॉंसेट से बताना स शुरू करूं तो लगभग 99 पर्षेंट मुझे विस्वास है तुम लोग भागा दो इसको समझ रहो है या फिर स्किप कर दो के वीडियो तो कोई मतलब है नहीं मैं क्या करूंगा उसका तुम लोग को प्रोवाइट करा दूंगा पूरे आर्थिक भूबल का ठीक है पीडिय में कौन ये सारी बाते जो है तुम लोग को वहाँ पर मिल जाएंगे तो इसलिए हम लोग लगभग मान के चलना है अब कि हम लोग का भूबल क्या हुआ भूबल खत्म हुआ अदर्वाइज इसके बाद अगर तुम लोगों ने कहीं कुछ बोला कि सर ये चेप्टर अभी या यहां से प्रशन आते हैं तो मैं चेक करूंगा और चेक करने के बाद मैं फिर क्या करूंगा उसको भी पढ़ा दूंगा ठीक है तो क्लास को बच्चों ही रोकते हैं और फिर हम लोग अब नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं ठीक है झाल झाल